बादलों में जादूई सोने चांदी का केक बिलासपूर गाउ में मधूरिमा की शादी बड़ी ही धूम भाम से राजीव नाम के लड़के से हुई राजीव एक निकम्मा और आवारा लड़का था उसके माबापने ये सोच कर उसकी शादी करा दी ताके शायद वो शादी के बाद सुधर जाए शादी के कुछ सालों तक तो मधूरिमा के जीवन में सब कुछ ठीक रहा और उसे सोनम नाम की एक बहुत ही प्यारी बीटी हुई मुबारको बहू, हमारे घर तो लक्ष्मी आई है आपको मैं बहुत मुबारको माजी करने के जरूरत नहीं है तभी नशे में जूलता हुआ राजीव घर आता है ये आपने अपने कैसी हालत बना रखी है जी दूर हो जाओ मेरे से, मैं कुछ भी करूं तू मुझे समझाने वाली होती कौन है, चल हटे याँ से कुछ तो शरम कीजिए, अब आप पिता बन गई है ये सारी आदते छोड़ दीजिए तू मुझे ग्यान मत दे, मुझे पैसे दे आज तो मैं पूरी रात दारू पिऊंगा और अपने सभी दोस्तों को भी पिलाऊंगा इतना बोलकर राजीव अलमारी में से मधुरी मा के सारे गहने निकाल लेता है और जाने लगता है माजी, माजी दीखी नहीं क्या कर रहे है अरे नालायक, तुझे शरम है ये नहीं सब पैसे तो जुआ और शराम में फुग गया अब ये बहु के गहने ले जाते हुए तुझे जरा भी शरम नहीं आ रही है मैं कहती हूँ गहने रख दे वरना मुझे बुरा कोई नहीं होगा चल हट बुडिया, तू मुझे रोकेगी इतना बोलकर राजीव अपनी मा को चोड से धक्का देता है जिससे उसकी सास जमीन पर गिर जाती है और उसके सर से खून बहने लगता है मा जी, मा जी, आप ठीक तू है ना अरे कोई डॉक्टर को बुलाओ अपनी मा की ये हाले देखकर राजी वहां से भाग जाता है मधूरी मा की आवाज सुनकर आस-पास के लोग इखटा हो जाते हैं और देखते हैं तो पता चलता है कि उसके सास अब इस दुनिया में नहीं रही मधूरी मा का एक ही सहारा था अब वो भी नहीं रहा मधूरी मा फूट-फूट का रोने लगती है और फिर गाउवालों के समझाने के बाद वो खुद को समभालती है और अपनी सास का क्रिया करम कर देती है मुझे अपनी बेटी के लिए जीना ही हूगा मैं इसकी भविशे को खराम होने नहीं दे सकती मधूरी मा सिलाई का काम शुरू कर देती है वो बहुत अच्छा सिलाई जानती थी इसलिए उसका काम भी अच्छा चल रहा था मधुरिमा ने अपनी बेटी सोनम का दाखिला अच्छी स्कूल में कराया था सब कुछ ठीक चल रहा था फिर एक दिन अचानक राजीव नशे में जूलता हुआ घर आता है मधुरिमा के चिलानी की आवाज सुनकर राजीव वहां से भाग जाता है अब मधुरिमा को वहां रहना सुरक्षित नहीं लग रहा था इसलिए वो अपनी बेटी सोनम को लेकर शहर आ जाती है सोनम अब बड़ी हो चुकी थी और वो बहुत ही महनती और इमानदार लड़की थी उसकी इमानदारी को देखकर मधुरिमा की मकान मालकिन अनुराधा ने उसे अपने घर में पनहा भी दिया साथ ही उसे अपने केक की बेकरी में काम पर भी रख लिया सोनम ने बोहती जल्दी केक बनाना भी सीख लिया सोनम का बनाया हुआ केक इतना स्वादिष्ठ होता कि हर कोई उसी की बेकरी से केक खरीदने लगा अरे सोनम बेटा, मैं तुम्हारी लगन और महनत से काफी खुश हुई तुम्हारे हाथों में तो जैसे जादू है तुम्हारे हाथ का बनाये हुआ केक बहुत ही स्वादिष्ट होता है इसलिए मैं तुम्हारी सेलरी 5000 से बढ़ा कर 15000 कर रही हूँ इसी तरह मन लगा कर काम करो आपकम बहुत बहुत धन्यवाद मालकिन उसी बेकरी पर रंजू नाम की एक लड़की काम किया करती थी रंजू सोनम की तरक्की से जलने लगी ये कल की आई हुई फटीचर कैसे मालकिन की चहिती बनकर घूम रही है जाने क्या जादो कर दिया है इसने सब के उपर अगर ऐसा ही रहा तो मालकिन मुझे यहां से धक्के देकर निकाल देगी मुझे कुछ करना होगा एक दिन अनुराधा सोनम से कहती है सोनम बेटा आज एक बहुत ही स्पेसल ओर्डर आया है इस सहर के मसूर बिजनसमेन रादे स्याम के वेटे का जनम दिन है और उनके लिए तुम्हे ही केक बनाना है और मुझे पूरा यकीन है उन्हें तुम्हारे हाथों का केक जरूर पसंद आएगा और अगर ऐसा हो गया तो हम बहुत जल्दी माला माल हो जाएंगे जरूर मालकिन देखना मैं इतना स्वादिष्ट केक बनाऊंगी किस्ता अभरान रह जाएंगे और फिर सोनम केक बनाने में लग जाती है पूरे दिन की महनत के बाद केक बनकर तयार हो गया केक देखने में बहुत ही सुन्दर और स्वादिष्ट था केक बनाकर सोनम वहां से चली जाती है तभी मौका देखकर रंजू वहां आ जाती है और केक में मिर्ची और जमाल घोटा मिला देती है अब आएगा असली मजा थोड़ी देर बाद अनुराधा सोनम से कहती है सोनम वह स्पेसल केक ले आओ गेश्ट आ चुके है सोनम खुशी खुशी वह केक लेकर आती है और बिजनसमैन राधे शाम के बेटे को सर्फ करती है उसने जैसे ही केक खाया केक खाते ही उसके पेट में गुड़़़ होने लगा और वो उल्टी करने लगा पिताजी यहाँ मुझे कैसे घटिया दुकान पर ले आए केक के अंदर भला कोण इतना सारा मिल्ची डालता है मेरे पेट में बहुत दर्द हो रहा है और मुझे उल्टी भी आ रही है बेटी की ये हालत को देखकर राधे शाम की पत्ली सीमा अनुराधा पर भड़कते हुए बोलती है तुमने मेरे बेटे को ये स्पेशल बोलकर क्या खिला दिया अगर मेरे बेटे को जराबी कुछ हुआ फिर मैं तुमें छोड़ूंगी नहीं तु मुझे जानती नहीं है मैं तुम्हारे इस पूरे बेकरी को सील करवा दूँगी ताकि तुम्हारा ये घटिया के खाकर कोई और बिमार ना पड़े अनुराधा को उनके सामने बहुत ही जादर शर्मिंदा होना पड़ता है और वो उन सब से हाथ जोड़कर माफी मांगती है सेट के जाने के बाद गुसे से अनुराधा सोनम को थपड़ मारती है सोनम तुमने ये अच्छा नहीं किया तुमने मेरे भरोसे को तोरा है मैं तुम्हे नहीं छोरूंगी तुमने ये सब मेरी दुकान बंद कराने के लिए किया है ना लेकिन मैं तुम्हें इस मकसद में कभी कामियाब नहीं होने दूँगी आज तक मैंने जो तुम पर एहसान किया है और तुझे अपने घर में पना दी है मुझे हुआ सब पैसे वापस चाहिए मुझे अब तुम दो लाक रुपे लाकर दोगी तभी मैं तुझे यहाँ से जाने दूँगी अब जाओ और पैसे लेकर आओ तभी तुम यहाँ से अपनी मा को ले जा पाओगी समझे? मालकीन आप मुझे गलत समझ रही है मैंने तो पूरी लगन और महनस से स्वादिस्ट केक बनाया था लेकिन केक का स्वाद इतना जादा कैसे बिगड गया? मुझे नहीं पता मालकीन मुझे पर दया कीजिए मैं इतने पैसे कहां से लाओंगी? मैं आपको दो लाक रुपे नहीं दे पाओंगी मेरे यकीन कीजिए मैंने केक में कुछ नहीं मिलाया सोनम रोते हुए अनुराधा से बहुत माफिय मांगती है लेकिन अनुराधा उसकी कोई भी बात नहीं सुनती और उसे धक्के मार कर सोनम को वहां से भगा देती है ये देखकर रंजु मन ही मन बहुत खुश होती है सोनम रोते रोते वहां से जा रही थी उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि आखिर वो इतने पैसे कहां से लेकर आए तभी उसे रास्ते में पैसों से भरा हुआ बटवा मिलता है अरे ये किसका बटवा है? बटवी में तो बहुत ही जादा पैसे हैं जिसका गिरा होगा वो कितना परिशान हो रहा होगा मुझे यही रुकर बटवी के मालिक का इंतजार करना चाहिए ताकि मैं इस बटवी के मालिक को यह बटवा दे सकूँ तभी अचानक वहाँ पर एक बुड़ी और आई और बोली बेटी सुनो क्या तुमने यहां मेरा बटवा देखा है क्या? मैं अभी अभी सी रास्ते से गुजरी थी और मुझे लगता है मेरा बटवा यही कहीं खो गया है हाँ अमा यह लीजिए आपका बटवा इसमें रखे सारे पैसे गिल लीजिए यह कहते हुए सोनम ने उस बुड़ी औरत के हाथों में बटवा थमा दिया तभी वो बुड़ी औरत एक सुन्दर परी में बदल गई और सोनम से बूली सोनम तुम बहुत ही इमानदार और अच्छी लड़की हो मैं तुम्हारे बारे में सब जानती हूँ तुम्हें पैसों की कितनी जरूरत थी लेकिन तुमने फिर भी लालच नहीं किया तुम चाहती तो तुम ये सारे पैसे रख सकती थी पर तुमने ऐसा नहीं किया मुझे पता है कि तुम कितनी परिशानी में हो आओ मेरे साथ मैं तुम्हारी सारी परिशानी दूर कर दूंगी मैं तुम्हें अपने जादी सोने चांदी के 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 पास बादलों में लेकर चलती हूँ ये कहते हुवे परी सोनम को हवा में अपने साथ उड़ाते हुवे बादलों में बने जादी सोने और चांदी के बर्थड़ी के के पास ले गई और फिर परी सोनम को इस केक घर से एक सोने और चान्दी का केक देते हुवे बोली सोनम जादूई सोने के केक से तुम्हें बहुत सारे धन दोलत मिलेगा और जादूई चान्दी के केक से तुम्हें इंसाफ मिलेगा अब तुम जाओ और चान्दी का केक सब को खिलाओ, जो भी गलत होगा वो खुदी अपना जुर्म कुभूल कर लेगा अब तुम जादु सोने और चान्दी केक की मदद से अपना और अपनी मा का जीवन खुशी से बिता सकती हो सोनम परी का धन्य वाद कर जादू सोने और चांदी का केक लेकर अनुराधा की दुकान पर पहुंची सोनम ने जादू चांदी का केक सब को खिलाया जादुई चांदी का केख खाने के बाद रंजु मालकिन अनुराधा को सारी सच्चाई बताते हुए बोलती है कि सोनम निर्दोश है उसने कुछ नहीं किया सारी सच्चाई जानकर अनुराधा ने रंजु को धक्के मार कर दुकान से निकाल दिया और उसके बाद उसने सोनम से भी माफी मांगी घर आने के बाद सोनम ने मन ही मन सोचा रंजु को तो उसकी की की सज़ा मिल गई लेकिन एक और इनसान है जिसे उसकी की की सज़ा जरूर मिलनी चाहिए और ये सोचकर सोनम अपनी मा के साथ अपने गाउं लोट आती है और घर आकर अपने पिता को चांदी का केक खिला देती है केक खाने के बाद राजीव खुदी पुलिस टेशन जाकर अपना गुना कबूल कर लेता है कतल के जुर्म में राजीव को उम्रकैद की सजवा मिलती है और सोनम अपनी मा के साथ जादी सोने चांदी केक के साथ हसे खुशी रहने लगती है रानी परी कि नन्ही राचकुमारी परी एक बार की बात है, एक कोमल नाम की बहुत खुबसुरद नन्ही परी थी, जो आज तक कृत्वी लोग नहीं आई थी, नहीं उसने कभी धर्ती का नचारा देखा था. जहाँ पर हर कोई खुश रहता था वहाँ पर कोई भी दुखी नहीं था और सबी लोग कोमल परी से बहुत प्यार करते थे और वो भी सब की बहुत इज़त करती थी और सबसे प्यार से बाते किया करती थी एक दिन नन्ही परी का धरती पर घुमने का बहुत मन करता है रानी परी से इजाज़त लेने के लिए वो रानी परी के महल जाती है और कहती है रानी परी मैं आपसे यहां पर आग्या लेने आई हूँ मैं काफी दिनों से धरती पर जाने की सोच रही हूँ अगर आप मुझे आग्या दे दे तो मैं एक बर धरती पर जाना चाहती हूँ ये तो बहुत अच्छी बात है कोमल परी हम तुम्हारे विचारों से बहुत खुश हुए अब तुमने बहुत कुछ सीख भी लिया है तो तुम धरती पर जा सकती हो रानी परी से आग्या लेने के बात कुमल परी दुनिया का दोरा करने का फैसला करती है और वो धरती पर उड़ते उड़ते पहुचाती है धरती पर पहुचकर कुमल परी देखती है कि वहाँ पर तो बहुत सुन्दर सुन्दर शहर है जहाँ पर उची उची इमारते बनी हुई है और वहाँ पर बहुत ही जादा तक्नी की फैली हुई है ये सम देखकर कोमल परी बहुत खुश होती है अब कोमल परी धर्ती को और अच्छे से देखना चाहती थी जैसे जैसे वो धर्थी पर इंसानों की खुच बीन करती है, तब उसे एहसास होता है कि धर्थी पर सभी लोग अपने काम काज में व्यश्ड रहते हैं और वो अपने काम से कभी भी संतूस्ट नहीं होते हैं, वो हमेशा अपनी जरूरत से ज़ाधा चाहते हैं, ये देखकर क गौमल परी थोड़ी उदास हो जाती है यहां धरती पर कितने सारे अद्बुत चीज़ें हैं परुंतु फिर भी मानव अपने चीजों से प्रसन नहीं हुआ है वो हमेशा अपनी इच्छा से जादा चाहता है ऐसा ही चलता रहा तो लोग हमेशा दुखी रहेंगे छोटी छो उड़ते उड़ते सडक के किनारे पहुंचाती है वहीं गाउं में उसे एक छोटी सी लड़की रोते हुए नजर आती परी उसके पास जाती है और उससे पूछती है क्या हुँआ तुम्हाँ पितने खुश हैं मुझे बताऊ तुम्हें अगर किसी चीज़ की आविश्क्त तो मैं तुम्हारी मदद कर सकती हूँ मेरे पास खेलने के लिए कुछ भी नहीं है मेरे माता पिता मजदूरी करने गई है और मेरे साथ कोई भी नहीं है इसलिए मुझे अच्छा नहीं लग रहा है छोटी बच्ची की बात सुनकर कोमल परी को समझ आ जाता है कि उसके पास ख चोड़ी घुमाती है और उस चोटी बच्ची के सामने धेर सारे सुन्दर सुन्दर खिलोने प्रकट कर देती है खिलोने देखकर चोटी बच्ची बहुत जादा खुश हो चाती है वह सारे खिलोने लेने के बाद चोटी बच्ची परी को धन्यवाद दे देती है परी को ब परी को बहुत अच्छा लगता है चोटे बच्ची को खुश देखकर कुमलपरी में रहने लगती है और वो गरीब और जरुरतमंद लोगों की मदद करती है वो अपनी जादू का इस्तेमाल करती है और गरीब लोगों के चहरे पर मुस्कान लाने के लिए मुसीबत में मदद करती है जब भी कोमल परी को कहीं भी उदासी दिखती तो वो वहाँ पर प्यार फैलाने की कोशिश करती और इस प्रकार नन्ही कोमल परी हमेशा के लिए प्रित्वी लोग पर ही रहने लगती है और उसके इस फैसले से राने परी भी बहुत खुश होती है दूर किसी गाउं में प्रतिग्या अपनी छोटी बहन कृतिका के साथ रहती थी अपने मातापिता के जाने के बाद दोनों बहने ही एक दूसरे का सहारा थी प्रतिग्या अपनी छोटी बहन कृतिका को मा जितना प्यार देती थी और उसे कभी भी मा की कमी महसूस नहीं होने देती थी प्रतिग्या फूल बेच कर अपने घर का गुजारा करते थे और कृतिका को पढ़ने के लिए स्कूल भी भीजती थी एक दिन प्रतिग्या ठक खार कर फूल बेच कर घर लोट रही होती है तभी उसकी नजर एक सेप के पेड़ पर जाती है प्रतिग्या को बहुत जोर से भूक लगी होती है इसलिए पेड़ पर लगे लाल-लाल सेब देखकर उसे खाने का मन करता है प्रतिग्या बगीचे में जाती है और सेब के पेड़ से सेब तोड़नी की कोशिश करने लगती है तभी वहां बगीचे का मालिक आ जाता है और गुस्ते से प्रतिग्या को कहता है खबरदार लड़की अगर तुने मेरे बगीचे के सेब को हाथ लगाने कोशिश की तो चल अभी कभी मेरे बगीचे से बाहर निकल मुझे बहुत भूक लग रही है साहाब बस एक सेब दे दो एक एक सेब की कीमत होती है समझी मैंने बोला न अभी कभी मेरे बगीचे से बाहर निकल वरना मैं अपने बीबी को बुला लूँगा और वो तुझे बहुत पिटेगी नहीं नहीं आप ऐसा कुछ मत करना मैं जा रही हूँ इतना बोलकर प्रतिग्या वहाँ चे जाती है रास्ते में एक बुढ़ी औरत अपने फल की टोकरी लेकर बैठी होती है प्रतिग्या को देखकर बुढ़ी औरत उसे रोकते हुए बोलती है रुको बेटी जरा इधर तो आओ बुढ़ी औरत की आवाज सुनकर प्रतिग्या उसके पास चाती है बुढ़ी औरत प्रतिग्या को कहती है बेटी जरा इस फलो की टोकरी को मेरे सर पर रखने में मेरी मदद करोगी प्रतिग्या देखती है कि उस बूढी औरत के टोकरी में बहुत सारे फल है इतने सारे फल देखकर प्रतिग्या समझ जाती है कि बूढी औरत के आज जादा फल नहीं विके है अमा जी मुझे लग रहा है कि आज आपके जादा फल नहीं विके है हाँ बेटी, कभी कभी दोहरी तकलीफ उठानी पड़ती है एक तो फल ना बिकने की तकलीफ और दूसरी इतनी भारी टोकरी घर तक ले जाने की तकलीफ लोग बड़ी बड़ी दुखानों में मोलभाव नहीं करती है लेकिन मेरे सेब को बहुत सस्ते दामों में खरीदना चाहते है कभी-कभी तो इतने कम दामों में मांगते हैं कि मेरी लागत भी उससे ज़्यादा होती है अम्मा, मैं आपकी दूस्ती तकलीफ यानि टोकरी को घर तक ले जाने की तकलीफ कम कर सकती हूँ आपकी टोकरी मैं अपने सर पर रखकर आपके घर तक पहुचा दूँगी रहरे दो बेटी, मेरे लिए तुम इतनी बरिशानी क्यों उठा रही हो ये तो हर दिन की बात है, कभी जादा बोज रहता है, कभी हलका बोज रहता है कोई बात नहीं, लेकिन आपका आज कभ बुच मैं उठाओंगी उसके बाद प्रतिग्या टोकरी अपने सर पर उठाती है और बुड़ी अम्मा के साथ उसके घर जाती है कुछ देर बाद बूड़ी अम्मा का घर आ जाता है घर में फलों की टोकरी रखकर प्रतिग्या बोलती है अम्मा, आप इस उम्र में फल बेशने का काम क्यूं करती हो? बिटिया, मेरा इस दुनिया में कोई नहीं है इसलिए पेट को भड़ने के लिए कुछ तो काम करना ही पड़ेगा आपके घर में कोई नहीं रहता आपके साथ? अभी कुछ साल पहले ही मेरी जवान बेटी की मौत हो गई तब से मैं इसी तरह अकेली हूँ अब हर दिन भगवान से यही प्रातना करती हूँ कि भगवान मुझे भी उठा ले बुड़ी अम्मा की बाते सुनकर प्रतिग्य की आखे भर आती है प्रतिग्य मन ही मन बुड़ी अम्मा की मदद करने का फैसला करती है और बोलती है अम्मा, आज से हर रोज मैं आपकी टोकल उठा कर ले जाओंगी इस उम्र में आपका इतना भारी बोज उठाना सही नहीं है इतना कहकर प्रतिग्या जाने लगती है तभी बुड़ी अम्मा उसे रोकती है और बोलती है रुको बेटी, हम दोनों में इतनी बात हो गई लेकिन तुमने अभी तक मुझे अपना नाम नहीं बताया अम्मा, मेरा नाम प्रतिग्या है और इस गाओं में मैं अपनी छोटी बेहन के साथ रहती हूँ अरे वाह, तुम्हारा नाम तो बहुत अच्छा है उसके बाद बुड़ी अम्मा अपने फलो की टोकरी से तीन सेब निकालती है और प्रतिग्या को देने लगती है ये लो बेटी, तुम इन तीनो सेब को जाकर अपने घर के बाहर मिट्टी के अंदर लगा देना बुड़ी अम्मा की बाद प्रतिग्या को थोड़ी अजीब लगती है लेकिन वो उनकी बात मान कर तीनो सेब अपने घर के बाहर जाकर लगा देती है अगले दिन सुभा प्रतिग्या देखती है कि उसके घर के बाहर तीन छोटे-छोटे सेब के पोधे आ जाते है अरे वाँ, कल ही तो मैंने तीनों सेब यहां लगाए थे और इतने चलते पोधे भी उग गए प्रतिग्या उन तीनों सेब के पोधे को जितनी बार देखती थी, वो पोधा और बड़ा होता जाता था कुछी दिनों में तीनों सेब के पोधे एक बड़े से सेब के पेड़ में बदल जाते है तीनों पेड़ पर बड़े बड़े लाल लाल धेड़ सारे सेब लटके हुए थे तीनों सेब के पेड़ को देखकर प्रतिज्या हैरान होकर बोलती है अरे, मूरी अमा के दिये हुए सेब से ऐसा कमाल होगा ये तो मैंने सपने में भी नहीं सोचा था तभी कृतिका वहां आती है और प्रतिग्य से बोलती है अरे दीदी आपको फूल बेचने की कोई जरूरत ही नहीं है अपसे आप इनी सेब को बाजार में बेचकर मुनाफ़ा कमाना हाँ तुम बिल्कुल सही कह रही हो उसके बाद दोनों मैंने सेब के पीडों से शेब तोड़ने लगती है जैसे ही दोनों मैंने सेब तोड़ती थी वहां फिर से एक नया सेब आ जाता था इस तरह सेब खतम ही नहीं हो रहे थे और सेब से कई बोरे भी भर गए थे ए भगवान ये कैसा जादू है आपने तो मुझे सेव का इतना बड़ा भंडार दे दिया है प्रतिग्या के इतना कहते ही तीनों पेड में से किसी एक पेड से आवाज आती है बिटिया बोड़ी अमा ने जो तुमें सेव दिये थे वो तीनों सेव जादू ही थे क्या ये बात अमा को पता थी? नहीं ये बात अमा को पता नहीं थी क्योंकि उनको ये तीनों सेव एक जादू गर्नी ने दिया था अमा ने इन तीनों सेव को मामुली समझ कर बेचनी लगी थी लेकिन उनके बिकरी ना होने की वज़े से ये सेव नहीं बिक पाए आज से तुम्हें किसी भी परिशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा उस दिन के बाद से प्रतिग्या सेप का व्यपार करने लगती है सेप को बेच कर प्रतिग्या धेर सारा धन इखटा कर लेती है एक दिन प्रतिज्या वहीं बुड़ी अम्मा के पार चाती है और बोलती है अम्मा आज से आपको फल बेशने के कोई जुरत नहीं है क्या? ये क्या बोल रही हो बेटी? अम्मा भगवान की दया से आपके इस बेटी का सेप का व्यापार दूर दूर तक होता है इसलिए अब मुझे किसी चीज के कोई कमी नहीं है और आज से आप मेरे साथ ही रहना नहीं बेटी मैं तुम्हारे साथ कैसे जा सकती हूँ? क्यों नहीं अम्मा आपको दो बेटिया मिल जाएंगी और मुझे मा इसलिए आप मेरे साथ चलने के लिए मना मत कीजिए प्रतिग्य की बात सुनकर बुढ़ी अम्मा की आखे भर आती है और वो उसके साथ चलने के लिए राजी हो जाती है उसके बात बुढ़ी अम्मा प्रतिग्य के साथ उसके घर जाती है और उसे जादुई तीनों सेप के बारे में बताती है प्रतिग्य की बात सुनकर बुढ़ी अम्मा बहुत खुश होती है और उस दिन के बाद प्रतिग्या कृतिका और बुढ़ी अम्मा एक साथ रहने लगती है अब प्रतिग्या बहुत अमीर हो चुके थी उसके पास बड़ा घर, गाड़ी और सब कुछ था प्रतिग्य के सेब हर जगा मशूर हो गई थे इसलिए वो व्यपारी जिसने प्रतिग्य को एक सेब देने से मना किया था उसके सेब का व्यपार होना बंध हो जाता है ये सम देखकर व्यपारी राजीव को बहुत गुसा आता है और वो अपने मन ही मन सोचता है कहां इस भीकारी ने एक सेब खाने के लिए मेरे सामने हाथ जोड़े थे और आज इसकी वज़े से मेरे सेब कहीं भीक नहीं रहे है मैं इसे छोड़ूँगा नहीं इतना सोचकर वो आदमे कुलहाड़ी लेकर प्रतिग्या के तीनों सेब के पेड़ के पास जाता है और उन्हें काटने लगता है जैसे ही वो पेड़ पर कुलहाड़ी मारने वाला होता है तभी पेड़ में से आग के गोले निकलते हैं और राजीव का घर और बगीचा तहसनेस कर देती है ये सब देखकर वो आदमी वहाँ से भाग चाता है उस दिन के बाद से वो आदमी कभी भी प्रतिग्या को तंग नहीं करता और प्रतिग्या अपनी बहन और बूढी अम्मा के साथ हसी खुशे रहने लगती है घास का जादूई लहंगा और चोली एक समय की बात है एक गाओं में गंगा और मोहन अपनी बेटी मोहिनी के साथ रहा करते थे वे लोग बहुत ही गरीब थे लेकिन वे लोग अपनी बेटी मोहिनी से बहुत प्यार करते थे और मोहन और गंगा अपना घर चलाने के लिए अपने खेतों में दिन रात खेती क्या करते थे और उसी से ही उनके घर का गुझारा होता था तब एक दिन ऐसे ही मोहिनी अपने दोस्तों के साथ बाहर आगण में खेल रही होती है उसी समय का जल अपने हाथ में एक बहुत ही सुन्दर लहंगा चोली लेकर आती है और कहती है अरे ये दिखो मेरा नया लहंगा चोली सुन्दर है ना ये मेरे पिताजी सहर से लेकर आये हैं मेरे लिए बहुत ही महंगा है ये लहंगा चोली और तुम लोगों को पता है मैं इस बार नवरात्री में यही लहंगा चोली पहन कर गर्बा खेलूंगी अरे वहा काजल तुम्हारा लहंगा चोली तो दिखने में बहुत ही सुन्दर लग रहा है मैं भी अपने पिताजी से ऐसा ही लहंगा चोली लाने के लिए कहूंगी अरे, क्या कहा तुम ने, तुम्हारे पिताजी ऐसा लहंगा चोली लेकर आएंगे, ऐसा कभी नहीं हो सकता लेकिन भला क्यों, तुम ऐसा क्यों बोल रही हो, अरे, क्योंकि तेरे पिताजी बहुत ही गरीब है वे दो वक्त की रोटी के लिए तो दिन बर खेतों में काम करते रहते हैं ऐसे में वो तुझे नया लहंगा चोली कहां से दिला पाएंगे और रही बात मेरी तो मेरे पिताजी सगाओं के मुखिया है और उनके पास बहुत पैसा है इसलिए तुम मेरे जैसा लहंगा चोली पहनने का सपना छोड़ दो बस इसे देख कर ही अपना काम चलाओ तुम चाहे कुछ भी कहलो काजल लेकिन मैं इस बार तुमसे भी अच्छा लहंगा चोली लेकर दिखाऊंगी देख लेना इतना क्या कर मोहिनी वहां से गुसे में अपने घर आ जाती है जहां गंगा उससे कहती है अरे क्या हुआ मेरी बच्ची को ऐसे मुह बना कर क्यों बैठी है मा आज काजल अपना नया लहंगा चोली लेकर आई थी और वो मुझे कह रही थी कि मेरे पिताजी मुझे कभी भी नया लहंगा चोली नहीं दिलवा सकते बताओ ना मा क्या पिताजी मुझे कभी नया लहंगा चोली नहीं दिला सकते अरे मोहिनी बेटा तुम तो मेरी बहुत समझदार बच्ची हो न और तुम्हे तो पता है न तुम्हारे पिताजी दिन रात हमारे लिए कितनी मेहनत करते हैं तो ऐसे में नया लहंगा चोली खरीदना हमारे बसकी बात नहीं है बेटा क्योंकि लहंगा चोली बहुत ही महंगा आता है तो भलत तुम्हारे लिए नया लहंगा चोली हम कहां से लेकर आप पाएंगे मुझे कुछ नहीं पता है मा लेकिन इस पर मुझे नया लहंगा चोली चाहिए तो चाहिए ऐसे जिद नहीं करते मोहिनी बेटा उसी समय वहाँ पर मोहिनी के पिता मोहन आ जाते हैं और गंगा उनसे कहती है अरे सुनिये जी अब आप ही अपनी लाडली बेटी को समझाईए वो काजल की तरह नया लहंगा चोली खरीदने की जिद कर रही है मोहिनी बेटा अच्छा ये बताओ निवरात्री का मतलब क्या होता है गरवा खेलना अरे बेटा जब गरवा ही खेलना है तो इसमें लहंगा चोली की क्या जरूरत है वो तो तुम ऐसे भी खेल सकती हो नहीं पिताची मुझे इस बार नया लहंगा चोली चाहिए वरना मैं इस बार गरवा खेलने नहीं जाओंगी इस तरह मोहनी जित पकर कर बैठ चाती है कि उसे नया लहंगा चोली चाहिए तो चाहिए ये देखकर मोहन सोच में पढ़ जाता है कि वो अपनी बेटी को नया लहंगा चोली कैसे दिला पाएगा इसलिए वो अगरे दिन अपने खास दोस्त रागब के घर जाता है और उनसे कहता है अरे भाई रागव मुझे तुमसे कुछ पैसो की मदद चाहिए मैं अगले महीने तुमारे सारे पैसे लोटा दूँगा अरे यार मोहन मेरे पास तो अभी एक भी पैसा नहीं है और तुम्हें पता है ना नवरात्री का सामान ख़िदने के लिए खुद ही मेरी पत्नी रोज मुझे से लड़ती है लेकिन भाई जब मेरे पास पैसा है ही नहीं तो मैं उसे कहां से ला कर दूँ अपने दोस्त की बास सुनकर मोहन वहां से निरास होकर घर आ जाता है और अपनी पत्नी को सब कुछ बता देता है तभी गंगा कहती है अरे जब हम लोगों के पास पैसे हैं ही नहीं तो आप क्यों मोहनी की जित को पुरी करने में लगे हुए हैं आप उसे समझा दीजिए वो समझ जाएगी वही मोहनी बाहर खरी ये सब बाते सुन लेती है और वो अंदर जाकर अपने पिताजी से कहती है कोई बात नहीं पिताजी मुझे नया लहंगा चोली नहीं चाहिए मुझे पता था मेरी मोहनी बेटी बहुत ही समझदार है मोहनी ऐसा कहतो देती है लेकिन वो मन ही मन बहुत दुखी होती है क्योंकि उसे नया लहंगा चोली चाहिए था लेकिन उसे पता था कि उसके पिताजी उसके लिए नया लहंगा चोली नहीं ला पाएंगे इसलिए वो चुप चाप दोफेर के समय नदी के पास पानी भरने जाती है और कहती है ए भगवान कास सपनों की तरह ये नदी भी एक जादूई नदी होती तो मैं इससे अपने लिए एक नया लेंगा चोली मांगती कितना मज़ा आता ना लेकिन ऐसा साय सिर्फ सपनों में ही होता है हकीकत में तो हम जैसे गरीब लोगों के होता है मोहिनी के इतना कहते ही उसके आखों से आशू छलकने लगते हैं और जैसे ही उसके आशू नदी में गिरते हैं उसी समय नदी में से एक आवाज आती है सुनो मोहिनी तुमने मुझे अभी अभी याद किया कौन कौन है या लेकिन मुझे या तो कोई दिखाई नहीं दे रहा है कौन हो आप घबराओ नहीं मोहिनी मैं एक जादूई नदी हूँ जैसा कि अभी तुमने कहा क्या लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है हाँ ये सच है मोहिनी मैं एक जादूई नदी हूँ और तुमने मुझसे अभी एक नया लहंगा चोली मांगा ना तो ये लो ये घास से बना हुआ बहुत ही यूनिक और सुन्दर डिजाइन का लहंगा चोली है तुम इस लहंगा चोली से जो कुछ भी मांगोगी ये तुमारी सारे एक्छाओं को पूरा करेगा क्या आप सचके रही हो आपका बहुत बहुत सुक्रिया जादूई नदी इतना बोल कर मोहिनी वह ज से कहती है लेकिन ऐसा कैसी हो सकता है ये सब तो मैंने कहानियों में सुना है पर मा मैं बिलकुल सच कह रही हूँ वो नदी एक जादूई नदी है और उसी ने मुझे जादूई घास का लहंगा चोली भी दिया है और उसने कहा है कि हम इससे अपनी कोई भी इच्छा पूरी करवा सकते हैं अच्छा तो एसी बात है तो हमें भी दिखाओ अपने जादूई लहंगा चोली की जादू ठीक है पिता जी मैं अभी आप लोगों को दिखाती हूँ है मेरे जादूई घास के बने हुए लहंगा चोली तो मुझे अभी बहुत ही स्वादिष्ट खाना ला क हो जाते हैं और कहते हैं सच में बेटी घास का लहंगा चोली तो वाकई जादूई लहंगा चोली है और ऐसे ही नवरात्री की पहली रात मोहिनी वह घास से बना हुआ लहंगा चोली पहन कर जाती है जहां हर कोई उसके लहंगा चोली की बहुत तारीफ करते हैं लेकिन वही काजल उसके लहना चोली को देखकर मनी मन बहुत जल रही होती है क्योंकि मोहिनी उस लहना चोली में बहुत ही सुन्दर लग रही होती है और हर कोई सर्फ उसी की तारीफ कर रहा होता है और इसी बात की जलन में काजल एक दिन मोहिनी का घास से बना हुआ जादूई लहना चो लिप्त से काजल जोड़ से चिलाने लगती हैं और उसकी चिलाने की अवाज सुनकर गंगा और मोहन वहां आते हैं और काजल की मदद करते हैं और उसके कहते हैं अरे काजल बेटा, तो मेहा हमारे घर पर क्या कर रही हो, मुझे माफ कर दिना अंटी जी, वो मेहा पर मोहिनी का लेंगा चुली चुराने आई थी, लेकिन मैंने जैसे इस लेंगे को हाथ लगाया, मुझे वैसे ही बिजली का बहुत जोर जटका लगा, जिससे मेरा दिमाग ह हिल गया मुझे माफ कर दो अंटी जी काजल की बाते सुनकर मोहन और गंगा को पूरा विश्वास हो जाता है कि सच में ये एक जादूई लहंगा है और काजल कभी दुबारा उस लहंगे को चुराने के बारे में सोचती भी नहीं है वहीं मोहनी अपने जादूई घास के बने लहंगा चोली की मदद से अपने घर की गरीब इस्थिती को पूरी तरह से बदल लेती है और अपने परिवार के साथ खुशी-खुशी रहने लगती है मुंबई शहर के छोटे से नगर में विजय अपने परिवार के साथ रहता था विजय की पत्नी का नाम सुमन था और वरनव विवाहित जोडा था क्यूंकि विजय की शादी अभी अभी हुई थी तो वो अपनी शादी से बहुत जादा खुश था वो अपनी पत्नी सुमन को अकसर घुमानी ले जाया करता था और उसके साथ समय बिताया करता था विजय और सुमन एक साथ रहकर बहुत खुश थे एक समय आता है जब सुमन गर्बवती हो जाती है परंदो सुमन अपना ठीक तरह से ध्यान नहीं रख पाती थी जिस वज़े से उसे काफी परिशानिया होती थी वो अक्सर बिमार रहती थी विजे अपने काम पर चला जाता था विजे के बाद सुमन को देखने वाला कोई नहीं था इसलिए विजे अपनी मा को गाउं से अपने घर ले आता है अब विजे की मा सुमन का ध्यान रखती है घर में खुशियों का माहूल था सभी लोग बहुत खुश थे इसी तरह कुछ समय बीच जाता है और अब एक दिन सुमन को बहुत जादा तकलीफ होती है तभी उसकी सास उसे अस्पताल में भरती कर देती है उसके बाद विजे को फोन कर देती है विजे भी अपने काम से छुट्टी लेकर अस्पताल पहुंचाता है और दोनों OPD के बाहर खड़े होकर इंतिजार कर रहे होती है कि तभी डॉक्टर आती है और कहती है बदाई हो विजे तुम्हारे घर में लक्ष्मी आई है लक्ष्मी तुम अंदर जाकर अपनी बेटी से मिल सकते हो परंतु मुझे माफ करना मैं तुम्हारे पतनी को नहीं बचा सकी उनकी हालत बहुत जादा खराब थी क्या कहा डॉक्टर आपने अगर सुमन ही नहीं बची तो इसकी बेटी का ध्यान कौन रखेगा ये बिना मा की बच्ची अब कैसे पलेगी हमने बहुत कोशिश की परन्तु हम सुमन को नहीं बचा सकी अब आपको इसकी परवरिश करनी होगी आप दोनों इसको घर ले जा सकती है ऐसा कहकर डॉक्टर वहां से चली जाती है विजे ओपिडी के अंदर जाता है और अपनी बेटी को गोध में उठा लेता है अपनी पतनी के शफ को देखकर विजे बहुत जादा रोता है सुमन तुम मुझे छोड़कर क्यों चली गई हो अब मैं इस अकेली बच्ची का ध्यान कैसे रख पाऊंगा तुमने मुझे ये किस दुविदा में डाल दिया है इतना कहकर विजे बहुत जोड़ जोड़ से रोने लगता है विजे की मा ओपिडी के अंदर जाती है और विजे को संभालती है विजे की मा जब विजे की लड़की को देखती है तो वो देखकर उसे हैरान हो जाती है उसकी सूरत तो बहुत ज़्यादा काली थी और नैन नक्ष बहुत ज़्यादा खराब थे हे भगवान ये कैसी संतान को जनम दिया है तेरी पतनी ने इसे देख कर तो ऐसा लग रहा है जैसे कि आज अमावस का दिन हो मुझे तो लगता है ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा मन्हूस होगी माव अब ये कैसी बाते कर रही हो आखिर है तो ये मेरी संतान ही ना तुम भी कहीं भी कुछ भी बोलने लग जाती हो कुछ सो समझ लिया करो इसके बाद विजे अपनी पत्नी के शव को लेकर और अपनी बेटी को लेकर अपने घर वापस आ जाता है विजे अपनी पत्नी का अंतिम संसकार कर देता है और घर पर उदास बैठा होता है अरे बेटा इतना उदास क्यों बैठा है कब तक अपनी बीवी के जाने का गम मनाता रहेगा विजे अपनी मा को जवाब नहीं देता है और अपनी बेटी को उठा कर अपने कमरे में ले जाता है विजे की बेटी बहुत ज़्यादा रो रही थी क्योंकि उसे भूट लग रही थी विजे अपनी बेटी को एक हाथ में लेकर किचन में जाता है और उसके लिए दूद गर्म करता है और उसे पिलाता है उसके बाद वो सो जाती है विजे को समझ नहीं आ रहा था कि आखिर वो अपनी बेटी की परवरिश करे या अपना काम करे क्योंकि विजे की मा तो उसके बेटी को एक पल भी नहीं देखती थी विजे एक दिन अपने घर पर हवन करवाता है और उस दिन अपनी बेटी का नाम करन करता है वो अपनी बेटी का नाम परी रखता है और उसका ध्यान रखता है परी एक साल की हो जाती है विजे ने उसे बहुत मुश्किलों से संभाला था मा आखिर कब तक तुम इस तरह भेवार करती रहोगी अगर मैं काम पर नहीं जाओंगा तो खाने के लिए घर में राशन कहां से आएगा मैं कल से काम पर जाओंगा और तुम ही इस बच्छी की देख बाल करनी है देख विजे, मेरी अब उम्र हो गई है मैं इस बच्छी की परवरिश नहीं कर सकती हूँ मेरी मान तो तू अब एक दूसरी शादी कर ले अभी तेरी उम्र कुछ जाधा भी नहीं है तुझे एक अच्छी लड़की मिल जाएगी जो तेरी लड़की की परवरिश भी कर देगी वैसे भी मैं तो बस कुछ ही दिन की महमान हूँ तेरे पास तो आगे की पूरी जिन्दगी पड़ी है तू अपनी बेटी की परवरिश अकेले नहीं कर सकता है इसे एक मा की जरूरत है मेरी बात माल ले मेरी नजर में एक बहुत अच्छा रिष्टा है तू कहे तो मैं कल ही जाकर उनसे शादी की बात कर लेती हूँ लड़की बहुत जादा सुन्दर है ठीक है मा अगर मेरी बेटी की परवरिश करने के लिए एक मा की जरूरत है तो मैं दूसरी शादी करने को तयार हूँ परंतु मैं आपसे पहली ही कह देता हूँ कि मैं अब अपने और उलाद पैदा नहीं करूँगा अगर वो लड़की इस बात से राजी हो जाए तो मैं शादी करने के लिए तयार हूँ अरे वाह बिटा तुमने शादी के लिए हाँ बोलकर तो मेरे कली जी को ठंड़क दे दी है मैं तो कब से तेरे बारे में सोच सोच कर परिशान हो रही थी अब मेरी सारी चिंता दूर हो गई है मैं आज ही जाकर शादी की बात करती हूँ परंतु तुझे मुझसे एक वादा करना होगा शादी से पहले तु उस लड़की को ये नहीं बताएगा कि तेरी पहले से ही एक लड़की है तु जानता है ना कि एक कुवारी लड़की कभी भी ऐसे आदमी से शादी नहीं करेगी जिसके पहले से कोई संतान हो जब शादी हो जाएगी उसके बाद सब कुछ उसे पता चल जाएगा परन्तु जब तक तुम्हें चुप रहना होगा लेकिन मा ये तो धोके बाजी हुई ना क्या पता वो यहाँ आकर उसकी परवरिश करने से इंकार कर दे फिर हम क्या करेंगे अरे बेटा कुछ गलत बात नहीं है मैं सब कुछ संभाल लूँगी इसके बाद विजे अपने काम पर जाने लगता है और विजे की माँ परी का ध्यान रखने लगती है विजे की माँ विजे की दूसरी शादी करने की पूरी कोशिश कर रही थी उसे एक लड़की मिल जाती है उसके बाद विजे की माँ उन दोनों की शादी कर दीती है विजे की दूसरी पतनी का नाम राधा था राधा दिखने में बहुत ही जादा खुबसूरत थी और वो शहर की एक मॉडल लड़की थी शादी के बाद राधा विजे के घर आ जाती है विजे की मा दोनों का स्वागत करती है तभी राधा पूरे घर को देखने के लिए इधर उधर घूमने लगती है तभी राधा परी के कमरे में जाती है और परी को देखकर हैरान हो जाती है मा ये कौन है अरे बेटी बेटी ये एक लड़की है जो विजे को एक मंदर के बाहर मिली थी विजे बहुत दयालू किसुन का इंसान है इसलिए उसे ये सब देखा नहीं गया और वो इस लड़की को उठा कर घर ले आया ओ माई गौड माई इसके हालत तो देखो कितनी बुरी है कितनी बस सुरत दिख रही है ये मुझे तो लग रहा है विजे के व gentleman में नाकाम्याबी के पीछे इसी का हाथ है हमें इसे घर से बाहर निकाल देना चाहिए तब ही माँ राधा के कान में कहती है अरे बेटी विजे इससे बहुत प्रेम करता है हमें इसे घर से बाहर निकालने के लिए कुछ तरकीब निकालनी होगी तभी कुछ हो सकता है अब दोनों साज बहु काना फूसी करती हैं और राधा जाकर अपने कम्रे में सो जाती है अगले दिन विजे अपने काम पर चला जाता है और राधा मा के मताय अनुसार परी को वापस मंदिर की और छोड़ कर आ जाती है और उसके बाद घर पर आकर पाटी करने लगती है शाम को जब विजे अपने काम से वापस आता है तो वो परी को इधर उधर ढूणने लगता है परंतु उसे परी कही नजर नहीं आती है विजे राधा को आवाज देता है राधा, राधा, जल्दी धराओ क्या हुआ विजे, तुमें इस तरह चिला क्यों रहे हो चिलाओ नहीं तो और क्या करूँ मा, मा कहा है विजे सोचता है कि शायद मा परी को अपने साथ मंदिर ले गई हो विजे अपना हाथ मुधो लेता है और खाना खा लेता है विजे की मा जब मंदिर से वापस आती है तो उनको खाली हाथ देखकर विजे उनसे प्रश्ण करता है मा, मा परी कहा है? मैं जब से कामपर से वापस आया हूँ मुझे कहीं दिखाई नहीं दे रही है राधा से भी मैंने पूछा, वो कह रही है कि तुम्हारे साथ है पर आप तो मंदिर से खाली हाथ वापस आ रही हो बेटा, मैं तुम्हें क्या बताऊँ? मुझे समझ नहीं आ रहा कि तुम्हें कैसे समझाऊँ? मैं परी को लेकर मंदिर गई थी मैं पूझा करते समय परी को थोड़ी देर के लिए मंदिर के फर्श पर बठा दिया था पर वो पता नहीं कहां गायब हो गई मैंने उसे बहुर ढोड़ा तब ही मुझे मंदिर से आने में इतनी देर हो गई मा, अब इतनी लापरवा कैसे हो सकती हो? मुझे आप से ये उमीद नहीं थी मुझे जब तक मेरी बेटी वापस नहीं मिल जाएगे मैं घर वापस नहीं आऊंगा इतना कहकर विजे अपने घर से चला जाता है और अपनी बेटी की तलाश करता है वहीं दूसरे तरफ मंदिर में एक छोटी सी लड़की को रोता हुआ देखकर आसमान में उड़ती हुई एक परी उसे अपने गोद में उठा लेती है और उसे परी लोग ले जाती है परी बहुत ज़्यादा रो रही होती है तभी नीली परी उसे चुप कराती है सभी परीयां उस लड़की को देखकर हैरान हो जाती है नीली परी तुम्ही लड़की कहां मिली ये तो बहुत ज़्यादा रो रही है कि इसके माता पिता इस दुनिया में नहीं है ये तु मुझे नहीं पता मैं धरती पर सैर कर रही थी तब ही मुझे ये लड़की एक मंदिर के बाहर रोते हुए नजर आई और इसके आसपास कोई नहीं था इसलिए मैं इसे यहां उठा कर ले आई हूँ देखो ना इस बच्ची को इतना बस सुरत होने की वज़े से इसके माता पिता इसको मंदिर में ठोड़कर चले गई है शायद हाँ नील परी आजका लोग बहुत ज़्यादा स्वार्थी हो गई है वो खुबसूरती को ही सब को समझते हैं कोई बात नहीं अब इस छोटी बच्ची का ध्यान हम रखेंगे इसके बाद नील परी और नटखट परी मिलकर उस लड़की को रानी परी के पास लेकर जाते हैं और रानी परी को सारी कहाने बता देती हैं रानी परी अपनी जादूी शक्तियों से परी को बहुत खुबसूरत बना देती है और अब उसकी नीली आखे, लंबे सुनहरे बाल और एक खुपसूरत सी ड्रस में एकदम परी बन जाती है रानी परी उसकी परवरिश करती है और धीरे धीरे करकर वो छे वर्षकी हो जाती है वहीं दूसरी तरफ विजे अपनी बीटी की तलाश करती हुए बहुत दूर दूर तक घुमता है और बहुत परिशान रहता है काश, काश मैं मा के कहे अनुसार दूसरी शादी ना की होती तो शायद आज मेरी परी मेरे पास होती सुमन तुम कहा हो, देख रही हो ना तुम भी मुझे छोड़कर चली गई हो और परी भी मुझे छोड़कर चली गई है अब मैं क्या करूँ इस दुनिया में मुझे अब अकेला नहीं रहना है मुझे भी अपने पास बुला लो मैं बहुत ज़्यादा परिशान हूँ विजे बहुत परिशान होता है और रोने लगता है विजे को रोता हुआ देख कर उसकी मरी हुई पत्नी सुमन उसके सामने प्रकट होती है और उससे पूछती है विजे तुम बिल्कुल भी चिंता मत करो हमारी परि बिल्कुल सुरक्षित है तुम्हारी मा और तुम्हारी पतनी ने परी को मंदिर में छोड़ दिया था और वो वहाँ पर बहुत जादा रो रही थी तब ही नील परी उसे उठाकर परिलोक मिले गई और अब वही उसकी परवरिश कर रही है हमारी बेटी एकदम सुरक्षित है और अब बहुत जादा खुबसुरत भी हो गई है मैं अपनी बेटी को एक बर देखना चाहता हूँ और उससे माफी मांगना चाहता हूँ मेरे होते हुए उसके साथ इतना कुछ हो गया विजे हाथ जोड़कर अपनी पतनी से विंती करता है कि वो अपनी परी से मिलना चाहता है तभी विजे की वो तमन्ना को देखकर नील परी परी लोग से परी को लेकर विजे के पास आती है और उसे बताती है कि यहीं परी है विजे अपनी बेटी को देखकर बहुत जादा खुश होता है और उसे गले लगा लेता है मुझे माफ कर देना बेटी मैं तुम्हारी बरवरिश बिल्कुल भी नहीं कर पाया हूँ परन्तु मैं वापस अपनी मा और अपनी पत्नी के पास कभी नहीं जाओंगा मैं तुम्हारे साथ ही रहूंगा अपनी बेटी के प्रती विजे का इतना प्रेम देख कर नील परी परी को विजे को सौप देती है और अब विजे अपनी बेटी के साथ एक छोटी से घर में रहने लगता है विजे अपनी बेटी का एड्मीशन एक स्कूल में कर देता है और वो उसके लिए सुबह उटकर नाश्टा बनाता है और उसे स्कूल छोड़ कर आता है उसके बाद अपने ओफिस चला जाता है इस तरह विजे अपनी बेटी का अब बहुत अच्छे से ध्यान रखता है और विजे की बेटी बहुत बड़ी हो जाती है बड़ी होने के परी अपने पापा का बहुत ध्यान रखती है उन्हें समय पर दवाई देती है और दोनों एक साथ खुशी खुशी रहती है